नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pravindra Singh आज न्यू वीडियो के साथ आया हूँ, जिसका टॉपिक है मेरा मेकेल्स diverticulum. मेकेल्स diverticulum एक कंजेनाइटल कंडीशन होती है। अब जो मेकेल्स diverticulum शब्द है उसमें जो डाइवर्टिकुलम होता है, डाइवर्टिकुलम का अर्थ होता है कि कोई होलो ट्यूब स्ट्रक्चर है, उसकी जो वॉल है उससे एक आउटपोचिंग हो जाना, उससे एक सैक का निर्माण हो जाना या एक अलग से ट्यूब का निर्माण होना जो कि आगे जाके ब्लाइंड होती है, उसको हम डाइवर्टिकुलम कहते हैं। अब मेकेल्स जो डाइवर्टिकुलम होता है वो हमारे इंटेस्टाइन में कहीं पे भी अगर वॉल से आउटपोचिंग हुई है तो उसको हम डाइवर्टिकुलम कहते हैं। और ये इलियम वाले रीजन में जो कॉमनली देखने को मिलता है उसको हम मेकेल्स diverticulum कहते हैं। ये हमारे जीआईटी का फिगर है, जिसमें इसोफेगस के बाद हमारा स्टोमक वाला रीजन, उसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट हमारा ड्यूोडेनम, ड्यूोडेनम हमारा जेजुनल रीजन से मिल जाएगा, जेजुनम के बाद हमारा इलियम रीजन, और इलियम रीजन हमारे लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट सीकम में ओपन होता है। जहाँ पे इलियम और सीकम मिलते हैं उसको हम इलियोसिकल जंक्शन कहेंगे। ये असेंडिंग कोलोन, ये ट्रांसवर्स कोलोन और ये डिसेंडिंग कोलोन, इसी के साथ सिग्मोइड कोलोन और रेक्टम और एनाल कैनाल। अब इसमें जो हमारे इंटेस्टाइन वाला पार्ट है, अब इसमें हमारा जो स्मॉल इंटेस्टाइन का जो जेजुनम और इलियम वाला रीजन है, उसमें अगर कहीं पे भी उसकी वॉल में कहीं पे भी जो ये वॉल का स्ट्रक्चर है, ये इंटेस्टाइन के वॉल का स्ट्रक्चर है, उसमें कहीं पे भी अगर वॉल से आउट पोचिंग होती है तो उसको हम मेकेल्स diverticulum कहते हैं। उस कंडीशन को हम डाइवर्टिकुलम कहते हैं। मेकेल्स diverticulum एक कंजेनाइटल कंडीशन होती है जो कि हमारे कॉमनली टर्मिनल इलियम के पार्ट में देखने को मिलती है। अब जो मेकेल्स diverticulum होता है, it is a part of unobliterated proximal portion of vitello intestinal duct. अब इसमें जो वाइटेलो इंटेस्टाइनल डक्ट का है, वाइटेलो इंटेस्टाइनल डक्ट एक ऐसी डक्ट है जो हमारे जीआईटी सिस्टम के डेवलपमेंट के दौरान जीआईटी सिस्टम के जो सेल्स होती है उनको न्यूट्रिशन प्रदान करता है। जो हमारा जीआईटी सिस्टम रहेगा उससे और जो हमारा योक सैक होता है ह्यूमन एम्ब्रियो में उसको कनेक्ट करता है। जीआईटी से और योक सैक से जो कनेक्शन होता है वो वाइटेलो इंटेस्टाइनल डक्ट के थ्रू होता है। अब जो वाइटेलो इंटेस्टाइनल डक्ट होती है, वो जीआईटी सिस्टम में जो डेवलपमेंट के दौरान योग सेक्स से हमको न्यूट्रिशन प्रदान करता है। धीरे धीरे जब सेवन वीक की अवस्था होती है तो सेवन वीक के लगभग में हमारा प्लासेंटा का निर्माण स्टार्ट हो जाता है। तो धीरे धीरे जो ये डक्ट रहती है, ये धीरे धीरे अपने आप ऑब्लिटरेट होने लग जाती है। कुछ कंडीशन में ऐसे होता है कि जो ये धीरे धीरे ऑब्लिटरेट होती है, कुछ कंडीशन ऐसे हो सकती है कि जिसमें ये पूरी तरह ऑब्लिटरेट ना होकर जो जीआईटी सिस्टम हमारे पास है तो जीआईटी सिस्टम वाला पार्ट जो रहेगा, उसमें ऑब्लिट्रेशन ना होने के कारण जो हमारे इंटेस्टाइन की वॉल से डक्ट कनेक्ट रहती है, उसमें आउट पोचिंग हमको देखने को मिल सकती है। जो मैकल्स डाइवर्टिकुलम होता है, वो unobliterated proximal portion of vitello intestinal duct होता है, जो कि हमारे जीआईटी सिस्टम से कनेक्टेड रहता है। अब हमारे जो डाइवर्टिकुलम कंडीशन है, मैकल्स डाइवर्टिकुलम, उसके लिए हमको टू परसेंट फार्मूला याद करना है। टू परसेंट फार्मूले में टू परसेंट जहाँ पे आपका डाइवर्टिकुलम लिखा है, डाइवर्टिकुलम में जो डाई शब्द है वो टू परसेंट के लिए हमको इंडिकेट करेगा। इसमें टू परसेंट फार्मूला हमको याद रखना है। तो जो ये डाइवर्टिकुलम की कंडीशन होती है, टू परसेंट हमको देखने को मिलती है, टू परसेंट पॉपुलेशन में देखने को मिलेगा, जो कि एक कंजेनाइटल एनोमली है। अब सेकंड है कि जो हमारा ये मैकल्स डाइवर्टिकुलम होता है वो इलियम रीजन में हमको देखने को मिलेगा, जो कि हमारे two feet from ileocaecal valve, जहाँ पे इलियम और सिकम का जो जंक्शन होता है उससे टू फीट की दूरी पे इलियम रीजन में हमको मैकल्स डाइवर्टिकुलम देखने को मिलता है। अब जो मैकल्स डाइवर्टिकुलम की कंडीशन होती है, जो हमारा इलियम और सिकम रीजन है उसके जो ज्वाइंट पे हमारा जो वॉल्व होता है उससे टू फीट की डिस्टेंस पे हमको इलियम रीजन में हमको जो ये आउटपोचिंग है वो देखने को मिलेगी। अगर टू परसेंट फॉर्मूले के हिसाब से हमको इसके दो फीट की दूरी पे मैकल्स डाइवर्टिकुलम देखने को मिल सकता है। अब जो मैकल्स डाइवर्टिकुलम की लंबाई के लिए बोला गया है, लगभग टू इंच तक लंबा हो सकता है। उसकी जो लंबाई होगी मैकल्स डाइवर्टिकुलम की, वो दो इंच के लगभग लंबी होगी।
अब two percent of Meckel's diverticulum will be symptomatic. अब टू परसेंट हमको केवल ही जो मैकल्स डाइवर्टिकुलम की कंडीशन होगी उसमें कुछ symptom दिखाई देंगे। वो symptom डिपेंड करता है कि उसमें अगर कोई पैथोलॉजी होती है तो उसके बेसिस पे वो हमको कंडीशंस देखने को मिलेगी। 50 परसेंट ऑफ सिम्टोमेटिक, जो सिम्टोमेटिक परसेंट पेशेंट होंगे उसमें जो 50 परसेंट पेशेंट होंगे are below two years of age, दो साल से छोटे उम्र के जो बच्चे होंगे उसमें देखने को मिलेंगे। 20 परसेंट हीट्रोट्रॉपिक एपिथेलियम। अब जो हमारी इंटेस्टाइन की लेयर होती है उसमें से आउटर तीन लेयर जो होंगी हमारी, उसमें जो लेयर आउटर तीन होती है वो डाइवर्टिकुलम में भी प्रेजेंट रहती है। कभी-कभी जो म्यूकोसा लेयर होती है उसकी सेल्स डिफरेंट भी हो सकती है, जिसमें कि हमारे गैस्ट्रिक सेल्स प्रेजेंट हो सकते हैं या पेनक्रियाटिक सेल्स प्रेजेंट हो सकते हैं या कोलोनिक सेल्स प्रेजेंट हो सकते हैं, नहीं तो इंटेस्टाइनल जो सेल्स होती है वो प्रेजेंट हो सकती है। अब इसमें जो हिट्रोट्रॉपिक है वो 20 परसेंट हमको देखने को मिलेगी, जिसमें हमारे गैस्ट्रिक सेल्स प्रेजेंट हो सकते हैं या पेनक्रियाटिक सेल्स प्रेजेंट हो सकते हैं या कोलोनिक सेल्स इसमें प्रेजेंट हो सकते हैं। जो इसकी इनर मोस्ट म्यूकस लेयर होती है उसमें हिट्रोट्रॉपिक एपिथेलियम होगा। अब जो इसका मेल टू फीमेल रेशियो होता है टू रेशियो वन होगा। जो मेल की कंडीशन होगी उसमें डबल देखने को हमको मिलेगा डाइवर्टिकुलम की कंडीशन। अब जो मैकेल्स डाइवर्टिकुलम कंडीशन होती है, most common congenital anomaly of small intestine, ये कंजेनाइटल डिफॉर्मिटी है जो कि हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन की सबसे कॉमन सी पाई जाने वाली एक कंजेनाइटल एनोमली है। अब जो हमारा इंटेस्टाइन की वॉल में जो हमारे डाइवर्टिकुलम होगा वो एंटी मेजेंट्रिक बॉर्डर में होगा। दूसरी साइड हमारा मेजेंट्री प्रेजेंट रहेगा और मेजेंट्री के अपोजिट साइड में हमारा डाइवर्टिकुलम प्रेजेंट रहेगा। अब जो हमारी डाइवर्टिकुलम की साइड होती है, जो ये इंटेस्टाइन है, इसकी एक तरफ हमको मेजेंट्री का अटैचमेंट दिखेगा। जो हमारा आउटपोचिंग होगी या डाइवर्टिकुलम होगा वो अपोजिट साइड रहेगा हमारे मेजेंट्री के। मेजेंट्री अगर इस साइड है तो इस साइड हमको आउटपोचिंग देखने को मिलेगा, जो कि मैकेल्स डाइवर्टिकुलम होगा।
अब जो एंटीमेजेंट्रिक बॉर्डर में प्रेजेंट रहेगा, जो कि कॉमनली हमको इलियम वाले रीजन में देखने को मिलेगा, ये हमारी जो बॉवेल की तीन लेयर होगी आउटर उसमें और इंटेस्टाइन की जो तीन लेयर आउटर होगी वही हमारे इसमें जो डाइवर्टिकुलम है उसमें भी प्रेजेंट रहेगी। जो म्यूकस मेम्ब्रेन होगी इसकी, उसमें हमको अलग सेल्स देखने को भी मिल सकती है, जिसमें गैस्ट्रिक सेल्स और पेनक्रियाटिक सेल्स और या कोलोनिक सेल्स देखने को मिलेगा। In 20% of cases mucosa contain heterotopic epithelium like gastric, जो कि सबसे कॉमनली हेटेरोट्रॉपिक में हमारा गैस्ट्रिक सेल्स देखने को मिलेगी। उसके अलावा कोलोनिक सेल्स और पेनक्रियाटिक टिश्यू हमको देखने को मिलेगा। अब जो हमारा जीआईटी सिस्टम रहेगा वो रहता है हमारा डेवलपमेंट के दौरान योक सैक से अटैच रहता है, जो कि एक डक्ट के थ्रू, जिसको हम वाइटेलो इंटेस्टाइनल डक्ट कह रहे हैं। अब जब धीरे धीरे हमारा प्लासेंटा का निर्माण होता है तो ये जो डक्ट होती है हमारी, ये धीरे धीरे ख़त्म होने लग जाती है। अब कुछ कंडीशन ऐसे हो जाती है कि अगर ये आउट पोचिंग हुआ है तो जो ये वाला पार्ट रहता है कभी-कभी ये इससे अटैच हो जाता है, जबकि ये पूरा ओब्लिटरेट हो जाता है, इसका जो ल्यूमेन रहता है वो पूरा बंद हो जाता है। तो अगर इस डाइवर्टिकुलम से इस पार्ट का अटैचमेंट कुछ रहता है और यहाँ पे हमारा जो अम्बिलिकस होता है उसका निर्माण होते हैं लग जाता है, तो अम्बिलिकस से एक बैंड नुमा स्ट्रक्चर हमारा जाता है जो कि हमारा डाइवर्टिकुलम से अटैच रहता है, तो इसको हम बैंड कहते हैं जो कि हमारा डाइवर्टिकुलम से अटैच रहता है। तो डाइवर्टिकुलम विद बैंड रहेगा जो कि हमारे अम्बिलिकस से अटैच रहता है। किसी किसी कंडीशन में जो ये वाइटेलो इंटेस्टाइनल डक्ट है ये किसी भी रीजन में ऑब्लिटरेट ना होकर ये अम्बिलिकस जो डेवलप होता है हमारा उससे सीधे कनेक्ट रहता है और हमारी जो इंटेस्टाइन के ल्यूमेन होता है उससे कनेक्ट करता है अम्बिलिकस को। तो इस कंडीशन को हम फिस्टुला कहेंगे। ये भी एक टाइप की डेवलपमेंट एनोमली है। कभी-कभी किसी कंडीशन में हमारा जो ये वाइटेलो इंटेस्टाइनल डक्ट होती है ये ऑब्लिटरेट हो जाती है, बट ये यहाँ से इसका कनेक्शन टूटता नहीं है, तो ये एक फाइब्रस बैंड के स्ट्रक्चर को निर्माण करता है जो कि हमारे इंटेस्टाइन से लेकर अम्बिलिकस रीजन तक कनेक्ट रहता है।
It may be connected to or communicated with the umbilicus through a band or a fistula. Fistula और बैंड के कारण अम्बिलिकस से हमारा कनेक्शन रहेगा, या तो इंटेस्टाइनल ल्यूमेन का या तो हमारे जो डाइवर्टिकुलम है उसका बैंड के थ्रू कनेक्शन अम्बिलिकस से हो सकता है। It may be associated with oesophageal atresia और एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन। ये दोनों भी कंजेनाइटल कंडीशन है। इसोफेजल एट्रेसिया में देखने को मिलता है कि जो हमारा फोरगट का रीजन होता है, फोरगट का जो डेवलपमेंट होता है और मिडगट का जो डेवलपमेंट होता है, जब डेवलपमेंट जीआईटी सिस्टम का होता है तो फोरगट वाला पार्ट मिडगट वाले पार्ट से जुड़ जाता है। कभी-कभी किसी कंडीशन के कारण जो हमारा फोरगट वाला पार्ट होता है वो डिस्टली क्लोज रहता है और जो मिडगट वाला पार्ट होता है वो भी हमारा जो प्रॉक्सिमल पार्ट होता है वो भी क्लोज रहता है। ये दोनों आपस में कनेक्ट नहीं हो पाते हैं, तो ये हमारे इसोफेजल एट्रेसिया की कंडीशन को डेवलप करते हैं। सेकंड है हमारा एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन, जिसमें हमारा इम्परफोरेटेड एनस कॉमन कंडीशन है। एनाल कैनाल और रेक्टम वाली जो कंडीशन होंगे जिसमें प्रॉपर हमारा एनाल कैनाल के और रेक्टम का आउटसाइड कनेक्शन नहीं हो पाता है, तो उसमें इम्परफोरेटेड एनस कंडीशन जो कॉमनली देखने को मिल सकती है। इनके साथ हमारा डाइवर्टिकुलम की कंडीशन भी देखने को मिल सकता है। Presentation of Meckel's diverticulum. Meckel's diverticulum में क्या क्या symptom हमको देखने को मिलेगा? अब जो ये मैकल्स डाइवर्टिकुलम होता है, मेजोरिटी इसमें असिम्टोमेटिक केसेस देखने को मिलता है, जिसमें कोई भी symptom हमको देखने को नहीं मिलेगा। अब कुछ कंडीशन ऐसे होती है जिसमें हेटेरोटॉपिक अगर सेल्स रहती है या कुछ अदर कंडीशन जैसे कि ऑब्स्ट्रक्शन का केस हो सकता है या अदर कंडीशन हो सकते हैं, उसमें कोई इन्फ्लेमेटरी चेंजेज हुए हैं जिसके कारण उसमें परफोरेशन या कोई इन्फ्लेमेटरी कंडीशन होने के कारण हीमरेज की कंडीशन आ सकती है, या उसमें कोई बैंड होगा तो उसके कारण ऑब्स्ट्रक्शन का केस हो सकता है, या उसमें परफोरेशन या हर्निया हो सकता है। इसके हर्निया को हम लिटल्स हर्निया कहते हैं। अब इसके केस में हमको सीवर हिमरेज देखने को मिलेगा जो कि मैरून कलर्ड स्टूल के रूप में देखने को हमको मिलेगा। जो पेशेंट होगा वो मैरून कलर का स्टूल का डिफिकेशन करेगा। इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन देखने को मिल सकता है। अब इसकी जो वॉल है, इसमें हमारे जो म्यूकोसा मेम्ब्रेन है, उसमें गैस्ट्रिक सेल्स हमको देखने को मिल सकती है, पेनक्रेटिक सेल्स देखने को मिल सकती है, कोलोनिक सेल्स देखने को मिल सकती है। जो गैस्ट्रिक और पेनक्रेटिक सेल्स होती हैं, वो धीरे धीरे अपना जो नेचर के अनुसार गैस्ट्रिक सेल्स होती हैं, वो एसिड का सेक्रेशन कर सकती है। तो अगर इंटेस्टाइन वाले रीजन में गैस्ट्रिक सेल्स हैं तो वो भी एसिड का निर्माण कर सकती है, जिसके कारण हमारे जो इंटेस्टाइन की वॉल है उसमें इरिटेशन हो सकता है और एसिड के कारण, ट्रॉमा होने के कारण वो परफोरेट और परफोरेशन करवा सकती है। मेकल्स डाइवर्टिकुलम के केस में क्या इन्वेस्टिगेशन हमारा इम्पोर्टेंट हो जाता है? इसमें technetium 99 radio isotope examination scan करवाना चाहिए। टेक्नेटियम 99 रेडियो आइसोटोप्स जो हमारा इंजेक्शन के फॉर्म में हमको बॉडी में पहुंचाना है, जो हमारे डाइवर्टिकुलम की सेल्स होती हैं, उसमें ये एब्जॉर्ब हो जाता है। अगर गैस्ट्रिक सेल्स हैं तो उसके कारण हमको स्कैनिंग करने पर इसके एब्जॉर्प्शन होने के कारण वहाँ पे हमको जो गैस्ट्रिक सेल्स हो गए उसके स्कैनिंग करने पर पता चल जाएगा कि उसमें कौन से टाइप की सेल्स हैं। एक्सरे एब्डोमिन कराना है, अगर परफोरेशन ऑब्स्ट्रक्शन का केस हो तो उसमें एक्सरे एब्डोमिन हमको इम्पोर्टेंट हो जाता है। लेप्रोस्कोपी के या लेप्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन के लिए या हमारा थेरेपेटिक एक्शन के लिए हमको लेप्रोस्कोप का यूज़ करवाना चाहिए, जिससे हमको डाइवर्टिकुलम की कंडीशन भी कॉमनली आसानी से देखने को मिल जाएगी। अब मेकल्स डाइवर्टिकुलम के केस में हमको क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए? अगर पेशेंट ए सिम्टोमेटिक है तो उसको हमको छोड़ देना चाहिए। अगर उसमें कोई कंडीशन या कोई ऐसे इंफ्लेमेटरी चेंज, परफोरेशन या कोई ऑब्स्ट्रक्शन या कोई हर्निया की कंडीशन ना हो तो उसको हमको लेफ्ट एलोन कर देना चाहिए। अगर उसमें कोई बैंड है, कोई ऑब्स्ट्रक्शन का केस है, परफोरेशन का केस है या इंफ्लेमेटरी चेंजेज है या कोई अदर सेल्स है, तो उस कंडीशन में हमको मेकेस डाइवर्टिकुलेक्टोमी भी कर सकते हैं या मेकेस डाइवर्टिकुलेक्टोमी के साथ हम रिसेक्शन
और एनास्टोमोसिस कर सकते हैं।
जो डाइवर्टिकुलम कंडीशन है, इसमें जो म्यूकस जो मेम्ब्रेन है इसकी, अगर उसमें इंटेस्टाइनल सेल्स हैं तो इंटेस्टाइनल जो म्यूकस सेल्स होंगे अगर इसमें प्रेजेंट रहती है तो इस केस में हम मेकेल्स डाइवर्टिकुलेक्टोमी कर सकते हैं। तो मेकेल्स डाइवर्टिकुलेक्टोमी की कंडीशन में हमको केवल और केवल हमको डाइवर्टिकुलम के जो पार्ट रहेगा उसको एक्साइज करना है।
और जो ये वाला रीजन है इसको हमको एनास्टोमोसिस करना है। अगर इस कंडीशन में हमको मेकल्स डाइवर्टिकुलम जो कंडीशन है, अगर इसमें हिट्रोट्रॉपिक टाइप की सेल्स अगर देखने को मिलेगी तो जहाँ जिस रीजन तक हमारे हिट्रोट्रॉपिक सेल्स हैं उस रीजन तक हमको रिसेक्ट करना है और उस, उसके उपरांत हमको एनास्टोमोसिस इन पार्टों को आपस में जोड़ना है। रिसेक्शन एंड एनास्टोमोसिस, ये कंडीशन, ये ऑपरेटिव मेथड इसमें हमको अप्लाई करना है। अब जो मैकल्स डाइवर्टिकुलेक्टॉमी करनी है वो केवल और केवल हमको देखना है कि जो इसकी म्यूकोसा सेल्स है वो इंटेस्टाइनल इलियम वाली सेल्स है कि नहीं है। अगर इसकी हिट्रोट्रॉपिक सेल्स हैं तो हमको जहाँ तक हिट्रोट्रॉपिक सेल्स होंगे वहाँ तक हमको रिसेक्शन करवाना है और उसके बाद एनास्टोमोसिस करना है। अगर हम हिट्रोट्रॉपिक जो कंडीशन होगी उसमें अगर केवल मैकल्स डाइवर्टिकुलेक्टॉमी करवाते हैं तो जो अदर सेल्स जहाँ जहाँ तक फैली है वो हमारे बाद में मैलिग्नेंसी के और अग्रसर होती है, मैलिग्नेंसी के चांसेस को बढ़ाती हैं या अदर कंडीशन के चांसेस को बढ़ाती है, परफोरेशन वगैरह को। तो इसलिए उसमें रिसेक्शन एंड एनास्टोमोसिस जो ऑपरेटिव प्रोसीजर होगी वो इम्पोर्टेंट हो जाती है।